पी आर लास्ट टाइम आ चुके हैं। इस बार नहीं आया, अलग बात है, लेकिन कराना है तो फिर कराना ही है, अब तो ढूंढ ढूंढ के कराने पड़ रहे तुम्हें। करो जी, करो लाइव करो प्रोग्राम को। देखो भाई बच्चों, हाँ जी, टू पोर्ट नेटवर्क हमें सीखना है और पढ़ना है। बहुत छोटी छोटी चीज़ें यहाँ आपके पेपर के लिए ज़रूरी है। जैसे टू पोर्ट की जगह बेटा सिंगल पोर्ट भी होती है। जैसे हमारे पास में बेटा चार्ज या डिस्चार्ज करने के लिए, जैसे ये बैटरी रखी हुई है आपने, ये कोई नेटवर्क बना दिया, एक सेल ले लेते हैं, देखो। हम्म हम्म ना ना, पोर्ट का मतलब पोर्ट ही है, ये टू पोर्ट नहीं है, ये सिंगल पोर्ट है। देखो जब आप चार्ज कर रहे हो, इन पे लगा दिया तुमने ये, तो चार्ज भी इन्हीं टर्मिनल से कर रहे हो, डिस्चार्ज भी इन्हीं टर्मिनल से कर रहे हो। तो जनरली कोई भी नेटवर्क बेटा जब हम चार्ज या डिस्चार्ज करने के लिए हमारे पास में सिर्फ एक पोर्ट अवेलेबल हो, दो तार मत, भावनाओं में मत बह जाना कि दो तार है जी, तार की बात नहीं हो रही, पोर्ट की बात हो रही है। भाई ये पॉजिटिव निगेटिव खुटिया दे रखी इस बैटरी में, तार बाँध दिए तुमने, तो इन्हीं से ये चार्ज भी हो रही है, है जी। और जब इसे हम डिस्चार्ज कर रहे हैं तो इन्हीं दो से डिस्चार्ज भी हो रही है। माइक में डाल दो, डिस्चार्ज होना शुरू। तो बेटा जब चार्ज और डिस्चार्ज के लिए हमारे पास में बेटा एक पोर्ट अवेलेबल होती है, तो प्यारे बच्चों इसे कहा जाता है सिंगल पोर्ट। ठीक है भाई, इसे कहेंगे जी हम सिंगल पोर्ट। धन्यवाद जी।
और जैसे बेटा हम ये कहें, ये दिमाग में अपनी तरफ से मत लाना तुम चीजें कि हो सकता है एक से चार्ज हो एक से डिस्चार्ज हो, ऐसा नहीं है। ये दोनों से चार्ज भी हो सकती है, दोनों से डिस्चार्ज भी हो सकती है, एक से चार्ज एक से डिस्चार्ज भी हो सकती है। तो इसे जनरली बेटा हम कंसिडर करते हैं दो पोर्ट। तो जैसे ये नेटवर्क है, तो ये कहलाती है बेटा यहाँ टू पोर्ट। चलिए जब इसे समझ लेते हैं। बेटा हमने इस तरफ से कुछ वोल्टेज अप्लाई कर दी बेटा, हम्म, तो इससे प्यारे बच्चों कुछ करंट भी होगा। हमने इस तरफ जो वोल्टेज देखी ये V2 है और इससे जो करंट है ये I2 है। जब भी टू पोर्ट नेटवर्क को हम स्टडी करते हैं या सीखते हैं तो बेटा इस तरह का करंट लेकर चलना है कि ये दोनों करंट इसमें अंदर हो। ये पढ़ते हुए पहले से ही दिमाग में रखना है। मतलब पूरा चैप्टर ही जो ये डिसाइड है या डिफाइन है बेटा, ये करंट की दोनों डायरेक्शन के लिए है कि करंट की डायरेक्शन बेटा क्या लेनी है, अंदर के लिए है। जब हम लोग टू पोर्ट नेटवर्क की बात किया करते हैं तो हमारे पास में बेटा कुछ कुछ पैरामीटर होते हैं। पैरामीटर का मतलब समझो, देखो यार, या तो आप इस वाली साइड को ओपन कर सकते हैं, भाई इधर से कुछ लगाएँ, सप्लाई इधर ओपन कर दें, इधर सप्लाई दें तो इसे हम ओपन कर दें। तो टू पोर्ट नेटवर्क में सबसे खास जो चीज है वो होते हैं हमारे पैरामीटर। और पैरामीटर देखिएगा कि इस नेटवर्क के अंदर पैरामीटर को हम कैसे डिसाइड करते हैं। जब हम जेईई के लिए इसको पढ़ाते हैं तो तब तो हमारे पास में ये चैप्टर है, कम से कम एक दो दिन हम पढ़ते रहते हैं इसको, तीन दिन तक, चार दिन तक, तब ये चलता है। आपके पास में बेसिक चीज़ें पूछता है, जैसे बेसिक यूनिट पूछ लिया, यूनिट लास्ट टाइम पूछी गई है, वैल्यू कोई पूछ लिया, तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपके लिए खास है। तो सबसे पहले बेटा इस तरह के टू पोर्ट नेटवर्क में विद्यार्थियों आपको समझना है जिसे हम कहते हैं open circuit, yes open circuit parameter, यानी कि खुला परिपथ पैरामीटर जी।
और बेटा ओपन सर्किट, इसको समझ गए, इसको हिंदी में खुला परिपथ पैरामीटर्स आप लोग कह सकते हो, या बेटा इसको कहा जाता है इंपिडेंस को क्या कहते हैं दोस्त, प्रतिबाधा, प्रतिबाधा पैरामीटर, इसको कहते हैं इंपिडेंस पैरामीटर। तो देखो प्यारे बच्चों, ओपन सर्किट पैरामीटर या फिर इंपिडेंस पैरामीटर हम कैसे लिखते हैं, हम लोग क्या लिखेंगे। देखो अब एक बात बताओ, ओपन, ओपन होने का मतलब है करंट का मान शून्य। देखो इसे लिखते समय ध्यान ये देना है कि जब भी आप इंपिडेंस पैरामीटर को प्यारे बच्चों शॉर्ट में हम जेड पैरामीटर भी कहा करते हैं, जेड मतलब प्रतिबाधा है ना। तो देखो भाई बच्चों इसे हम कैसे लिखेंगे, हम लिखते हैं V one I one, sorry V one V two, और बेटा यहाँ पर देखो जेड मैट्रिक्स जो लिखी जाती है वो दो बाई दो की डिसाइड होती है। तो दो बाई दो में देखिए लिखने का तरीका क्या हुआ करता है, जैसे जेड है तो बेटा जेड वन वन, शाबाश, Z one two, Z two one और बेटा जेड टू टू। भाई बच्चों ये दो बाई दो की मैट्रिक्स है और इसके साथ में होंगे I one और आई टू। इंपिडेंस पैरामीटर में बेटा ये मैट्रिक्स लिखने का प्यारे बच्चों तरीका है। चलिए देखिए, अगर हम इसे मैट्रिक्स को ओपन करते हैं तो देखो हमें क्या मिलता है। V1 बराबर में Z11 की मैट्रिक्स को गुणा करना भी सिखा दूँ, Z11 की I1 में प्लस Z12 की I2 में। आपको ये सिखाया भी जाता है कि देखो जी ये जो रो है ये बेटा इस कॉलम के साथ में गुणा करना होता है जी। V1 लिखेंगे तो प्यारे बच्चों Z11 I1 plus Z12 और I2, ये हो गया भाई। ओके जी, ये हमें V1 मिला भाई। इसी प्रकार बेटा यहाँ से V2 देखिएगा, V2 बराबर में बोलो Z21, शाबाश, Z21 I1 plus Z22 I2, ये हो गया बेटा V2 का मान।
कर लेते हैं ना इतना। देखो हमें करना क्या है, हमें एक बार ये साइड ओपन करनी है और एक बार ये साइड ओपन करनी है। तो हमने कहा जी पहले हम आई टू, बेटा ओपन परिपथ में खुला परिपथ होता है, इसमें करंट का मान शून्य होता है। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले लिखा कि आई टू बराबर जीरो रखने पर, पीएलसी की चीजें पढ़ा दी थी जो खास थी तुम्हारी, नोट बना लो एक कॉपी पे और दो तीन दिन तक उनको याद रखो, मतलब याद करने की प्रयास करो, कोशिश करो। ये हमने बोल रखा तो मैं तीन से चार या पांच सवाल आपके आएंगे, करके जाओगे तो एडिशनल बेनिफिट मिलेगा। अब यार दोस्त आई टू का मान शून्य लगाओ, हमने कहा ठीक है सर शून्य लगाते हैं। आई टू का मान यहां शून्य लगाइएगा तो ये क्या मिला, जेड वन वन बराबर, ये तो शून्य हो गया, we one बटे I one, we बटे आई मतलब ओम मिलेगा। ओके बेटा आई टू का मान यहाँ जीरो है तो जेड टू वन बराबर में we to बटे I one, I one रे, आई टू तो जीरो है। वैसे मैं तो देखते बता दूंगा, जो पहला ये वोल्टेज, जो बाद का ये करंट, तो ये तो हमें मिल गया बच्चों जेड वन वन। देखो जी यहां भी we by आई मतलब ओम। अच्छा जी, इसके बाद में अगर हम इस साइड को ओपन करके देखने लग जाएं तो हमने कहा जी I one का मान जीरो मान लो, तो बेटा ये हमने मान लिया I one का मान जीरो। प्यारे बच्चों ये I one का मान जीरो लगाइएगा तो देखो जेड वन टू बराबर में शाबाश कितना आएगा, ओम आएगा। ठीक है भाई, अब I one का मान ये है बेटा, तो जेड टू टू बराबर में V two by I two, तो ये आपके पास में चार पैरामीटर हो गए। ये बताओ ओपन सर्किट पैरामीटर किसको कहा जाता है, बता सकते हो? इंपिडेंस को। किससे डिनोट किया जाता है, बता सकते हो? जेड से। मैट्रिक्स के प्रत्येक टर्म का बेटा इकाई कितना आया है, बोल सकते हो? शाबाश, ओम। अच्छा जी, फिर इंपॉर्टेंट एक और है, आपसे ये पूछा जा चुका है लास्ट टाइम, इस बार नहीं, इससे पुराने वाले पेपर में सिर्फ ये पूछा गया है, निम्न में से किसे ओपन सर्किट पैरामीटर कहा जाता है? इंपिडेंस को। देखो भाई बच्चों, हमने मान लिया इस तरह का कुछ ये बना रखा है, बेटा इसे कौन सा ग्राफ कहते हैं या नेटवर्क? प्यारे बच्चों इसे टी नेटवर्क कहते हैं। प्रभु की दया से दस सेकंड से ज़्यादा मत लेना पेपर में। मान लिया इसका मान जेड वन है, ये जेड टू है और ये जेड थ्री है, तो मैं दे दिया। बोलते हैं ना कि एग्जामिनर मजाक कर रहा है जी। तो मैं कहा कि इससे इंपिडेंस पैरामीटर ज्ञात कीजिए। अब जिसने मात्र इसे सीखा है वो तो तुरंत उड़ा देगा। देखो भाई बच्चों, क्या भाई चार यही तो लिखने सीखे आपने, Z one one, Z one two और जी Z two one, Z two two. तो बच्चों जेड वन वन और जेड वन टू और जेड टू वन हमेशा बराबर होगा, और जेड टू टू देखो कैसे, जब भी ये आपको टी नेटवर्क दे दिया, देखो ना बेटा टी बन गया ना, इन्हें जोड़ दो, शाबाश, जेड वन प्लस कर लोगे यार, Z one two Z two one सिर्फ जेड टू, और जेड टू टू में बेटा इन दोनों को जोड़ देना, कितना आ गया मेरे सेरो, Z two plus Z three आ गया। ये लीजिए भाई, देखते ही तुरंत ही है जी। जैसे एक न्यूमेरिकल करवाएँगे ना, जैसे सवाल देखो जी क्या दे दिया। <clears throat> सवाल मान लिया आपको ये दिया है दो ओम, ये पाँच ओम, ये एक ओम, आपको कह दिया जी जेड टू टू बताओ, पाँच और एक, जेड वन वन बोलो तो सात, मुश्किल है। जेड वन वन पाँच और दो सात ohm, Z one two Z two one Z two two कितना बेटा छह ओम। जब भी कभी आप बेटा इंपिडेंस पैरामीटर की चर्चा करते हैं या फिर ओपन सर्किट पैरामीटर की चर्चा करते हैं तो बेटा इसमें हम लोग जो कनेक्शन बनाते हैं वो बनता है सीरीज। कौन सा बेटा? सीरीज। बस इसे याद रखो, लिखो फटाफट से।
कहाँ अबे कहाँ जा रहा है? नहीं, कल तो हम कहीं बच्चों के लिए कुछ इनाम विनाम ढूँढने चले गए थे, फिर पार्टी में जो राशन बनेगा उसके लिए हलवाई से बात करने चले गए थे। ठीक है भाई।
सही होगा फिर तो।
हम्म,
सही होगा फिर।
हाँ यही होगा, मतलब करना तुम लोगों को चाहिए मसूरी। <laughs> पता है, अ, नेक्स्ट वाला जो बैच है हमारा ना, बैच जो शुरू होना था यार, बच्चे इसलिए नहीं आ रहे देहरादून, वो ये लिख रहे हैं कि सर सब लोग ने हमने डरा रखा है कि, अ, उत्तराखंड तो खत्म होने वाला है, देखो जोशीमठ खत्म होने वाला है। मैं बोला यार वाह। तो मैंने इन बच्चों से बात की, मैंने कहा तुम्हें ये किसने समझाया? कम से कम पंद्रह लोग ऐसे जो ये बोल रहे हैं, और ये अफवाह फिर अदर स्टेट में फैल भी रही होगी,
पड़ोसी को
अदर स्टेट में फिर फैल भी रही होगी कि भाई, अ, ये उत्तराखंड में तो पहाड़ खतरे में ये है। और जोशीमठ और यहाँ चार सौ किलोमीटर का डिस्टेंस है यार। जोशीमठ में तो आज से चालीस साल पहले ही बोल दिया था बाढ़ वालों ने तो कि बहुत, जोशीमठ वैसे भी कच्ची मिट्टी पे बसा हुआ है ये है।
तरफ ज़्यादा
नहीं नहीं, ये इतिहास काल से ही ये बड़ी, अ, कॉम्प्लिकेटेड कंस्ट्रक्शन रही है पूरी ना उस बेल्ट की। ये एक बार तो ये पूरा समाप्त हो गया था, मतलब वैसे ये पांडवों के टाइम का है, लेकिन ये बहुत पुराना शहर है, एक बार ये पूरा ही खत्म हो गया था। तो ये तो फिर शंकराचार्य जी ने दोबारा से बसाया था ये, तो वो है ही कच्ची मिट्टी पे। और फिर लोगों ने वो ऊपर से वो, खैर वहाँ तक तो ट्रेन का वो है नहीं, लेकिन कर्णप्रयाग तो पूरा खोखला तो बना ही दिया पहाड़ को। और डेवलपमेंट कुछ तो, कुछ तो कीमत चुकानी पड़ेगी ना विकास की।
अरे भाई हिल एरिया में सड़कें बना दो, बहुत है यार। जिस दिन आपने केदारनाथ तक गाड़ी की व्यवस्था करा दी, उस दिन मानो ना जो आनंद है उस नाम में, उस हवा में, उस शब्द में, वो कहाँ रहेगा, है कि नहीं? आज अगर आदमी 20-22 किलोमीटर ट्रैक करके जाता है, वो एक अलग ही फीलिंग आती है भाई उसे पहुँचने के बाद, अलग ही अनुभव है। और फिर वही गाड़ियाँ चलेंगी, उस पर प्रदूषण होना है, दुनिया भर के चोरी चकारी ये सब बढ़ेगी, तो पवित्र स्थल को भी कहीं ना कहीं गंदा करेंगे। नहीं होना चाहिए, इतना विकास बहुत है, बस सड़कें वड़कें है। आपको इंटीरियर एरिया में हॉस्पिटल्स की व्यवस्था करनी चाहिए। आज भी कंडी वंडी चलती है ना, पहाड़ का जो इंटीरियर एरिया है, डॉक्टर वॉक्टर स्कूल कुछ नहीं है भाई, वहाँ इन्वेस्टमेंट होना चाहिए।
जो मैट्रिक्स है जेड वन और जेड कैसे मतलब आया
हाँ वो लिखी जाती है भाई, आया थोड़ा ना ये, ये लिखा गया है, जैसे ओम का नियम है, इम्पीडेंस है, वैसे ही ओपन सर्किट के लिए इम्पीडेंस मैट्रिक्स है। तो कितने वेरिएबल हुए, एक दो तीन चार, तो कितने बाई कितने की मैट्रिक्स आएगी जिसमें चार टर्म हो, दो बाई दो। <clears throat> चलें, लिख लिया, चले बेटा नेक्स्ट लिखते हैं शॉर्ट सर्किट पैरामीटर। अब बोलो शॉर्ट सर्किट पैरामीटर का मतलब होता है एडमिटेंस पैरामीटर से, और बेटा इसे लगाया जाएगा पैरेलल में। तो नेक्स्ट से जो वो हम सीखते हैं शॉर्ट सर्किट पैरामीटर जी, ठीक है भाई बच्चों, शॉर्ट सर्किट पैरामीटर, और इसे हम लोग बेटा कहते हैं एडमिटेंस पैरामीटर। बेटा कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसे हम, वाई से। और ये, ये आप लोगों के टी जी टू के लिए खास चीज है कि वो शॉर्ट सर्किट को कैसे करेंगे, एडमिटेंस। जैसे इनडायरेक्टली बोलने लगे, इसकी यूनिट क्या होती है रे बोलो, मो या सीमेन। इसके लिए सर्किट को जोड़ा जाता है पैरेलल में।
इसके लिए डिफाइन किया जाएगा पैरेलल में। चलिए जी, तो पैरेलल में बेटा या शॉर्ट जब हम करते हैं तो हम किसे शून्य करेंगे? वोल्टेज को शून्य करेंगे। तो देखो जी, यहाँ पर है I one और आई टू। अब बेटा वाई मैट्रिक्स है तो Y one one, Y one two, Y two one और वाई टू टू। और यहाँ पर क्या हो गया बेटा, we one और we to. तो जेड मैट्रिक्स है तो मतलब ओपन सर्किट पैरामीटर, वाई लिख रहे हैं तो मतलब शॉर्ट सर्किट पैरामीटर। तो प्यारे बच्चों हमें क्या मिला, I one बराबर Y one one V one plus Y one two और we to, है जी। और बेटा ऐसे ही हम आई टू बराबर अगर लिख लें तो वाई टू वन प्लस में, sorry, Y two one V one और प्लस में वाई टू टू और we to. प्यारे बच्चों हमने ये बना लिया। फिर वही पुराना काम, एक बार आप we one बराबर जीरो रखिए और एक बार आप we to बराबर जीरो रखिए। तो अगर बेटा we one बराबर में जीरो रखें, अगर हम we one बराबर में जीरो मेंशन करेंगे तो देखो जी we one zero बोलो तो सही, वाई वन टू बराबर I one by V two. अब आई बाई we मतलब शाबाश। अब we one का मान यहाँ भी जीरो है तो वाई टू टू बराबर I two by V two बेटा, ठीक है जी। तो हर एक की जो भी वाई में लिखा है वाई मैट्रिक्स में सबकी इकाई क्या बनेगी, मो आएगी। अगर we to बराबर जीरो लिखें तो देखो जी we to का मान जीरो लगाया हमने तो वाई वन वन बराबर में we one unit मोह। अब we to का मान थोड़ा सा यहाँ जीरो लगा दो तो I two by V one, तो बेटा हमें ये मिल गया, ठीक है जी। अब दिमाग में ये जरूर रखें, जैसे ही शॉर्ट सर्किट पैरामीटर आया, सबकी इकाई क्या है वैसे, मोह है।
तो आपसे पूछा कैसे जोड़ेंगे सर्किट को, तो बेटा पैरेलल में जोड़ेंगे, ठीक। अब जेड पैरामीटर जब आपने लिखे हैं, जब जेड पैरामीटर आपने मेंशन किया है, लिखा है, तो प्यारे बच्चों आपने जेड में क्या लिखा है? हम्म, सीरीज में तो था, ठीक था, टी नेटवर्क है जी, इसमें क्या बनाओगे? पाई। तो देखो जी, मान लिया ये we one है, ये या वाई वन वाई टू, और बेटा ये हमें दे दिया जी वाई थ्री। मतलब आपके पास में अगर ये आ जाए तो ये भी बहुत बड़ी बात है डायरेक्ट लिखने का। आपके पास में ज़्यादातर केस में क्या है कि शॉर्ट सर्किट पैरामीटर को जाना जाता है एडमिटेंस के रूप में। शॉर्ट सर्किट पैरामीटर में सर्किट टर्मिनल जुड़े होते हैं पैरेलल में। तो देखो बच्चों, यदि हम वाई वन वन करते हैं और तो बेटा क्या होगा, वाई वन प्लस में वाई टू हो जाएगा। यदि हम वाई वन टू बराबर वाई टू वन करें, देखो पहले तो इन्हें जोड़ दिया, अब ऊपर ये जो भी मिलेगा उसे कर देंगे हम माइनस के वाई टू। अगर फाइव मोह है तो माइनस के फाइव मोह, ठीक है जी। अपोजिट लिखना है कुल मिला के इसका। और वाई टू टू अगर आ जाए शाबाश, तो बेटा इनको जोड़ देंगे तो वाई टू प्लस में वाई थ्री। लेकिन मुझे ये लगता है कि आपके पास में ये इसका आने का चांस थोड़ा सा कम है, ज़्यादातर आपके पास में ये आसान चीज़ है। जब बच्चे को टू पोर्ट नेटवर्क पढ़ाया ही नहीं गया, और ये हमारा वादा रहा, देखो तुम इससे पुराने वाले यूपी आर और यूपी पीसीएल के पेपर उठाना, दो दो तीन तीन सवाल है स्ट्रेट फॉरवर्ड, स्ट्रेट फॉरवर्ड है दो तीन सवाल। तो यार हमें तो ये एफर्ट इतना लगाना भी नहीं इसमें। हमें अगर ये भी पता है ना कि शॉर्ट सर्किट पैरामीटर एडमिटेंस है तो हमारा सवाल तब भी सही है। तो एक बार हमने ओपन कर लिया, एक बार हमने ये शॉर्ट किया। टू पॉइंट ओ की क्लास कब से शुरू होगी? जब ये पेपर हो जाएगा भाई तब करेंगे बच्चे। ये पूरे टू पॉइंट नेटवर्क का पूरे ट्रांसमिशन लाइन का इसी से होता है, बीजेटी और फैट इनका डिजाइन सब का। हाँ अभी आने वाले हैं हम, देखो पूरे बीजेटी का जो हाई फ्रीक्वेंसी मॉडलिंग होता है बेटा, ये इन्हीं बेसिस पर होता है, टू पोर्ट नेटवर्क के बेसिस पर। नहीं नहीं, ये तो सिंगल पोर्ट है। आप कह रहे थे कि न्यू बैच में हॉस्टल भी स्टार्ट कर देंगे। अरे इतना पैसा ना है भाई हमारे पास। लेकिन मुझे ऐसा लगता नहीं कि रहने की ऐसी कोई प्रॉब्लम आती हो, बड़े आसपास बहुत ऑप्शन है। वैसे हॉस्टल वॉस्टल में सरदर्दी है यार। हॉस्टल वॉस्टल तो मेरे हिसाब से फिर अलग ही दूर हो और अलग ही लोग चला रहे हों उसे, सरदर्दी है अभी। मुझे तो ये कैंटीन भी थोड़ा सरदर्दी लगती है, लेकिन एक बच्चों की सुविधा है तो चलो चल रहा। चले बेटा आगे बढ़े। चलिए प्यारे बच्चों, नेक्स्ट हम लोग सीखते हैं, देखिए हाइब्रिड पैरामीटर। प्यारे बच्चों, हाइब्रिड पैरामीटर को एच पैरामीटर के नाम से भी जाना गया है। क्या कहेंगे? हाइब्रिड पैरामीटर को एच पैरामीटर के नाम से भी जोड़ जानते हैं। देखो भाई, मान लिया हमारे पास में ये हमने कोई नेटवर्क ले लिया। हाइब्रिड का हिंदी में मतलब होगा इन दोनों का कॉम्बिनेशन। तो ये भी लिख लो, हाइब्रिड का मतलब है इसमें खुला परिपथ व लघु परिपथ दोनों की, दोनों की विशेषताएँ होती है। ठीक है भाई बच्चों, इसमें खुला परिपथ भी और लघु यानी कि ओपन सर्किट और शॉर्ट दोनों मिल जाती है इसमें।
ये we one है बेटा, ये I one है प्यारे बच्चों, ये we to है और ये आई टू है। ठीक है भाई, हम्म, कर लिया ना। देखो भाई <clears throat> इसे देखिए हम कैसे लिखेंगे। वी वन आई टू बराबर में एच पैरामीटर है बेटा, तो हम ये लिखेंगे। इसमें ऊपर लिख लो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसमें यूनिट बड़े काम की है बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसमें, क्योंकि इसका सवाल यूनिट का पेपर में आ चुका है यार। ये हो गया जी एच वन वन बराबर एच वन टू बराबर, मतलब ये H two one H two two. ठीक है भाई, अब ये दिमाग में रखें, इधर है अब I one और we to. हो गया भाई। हाँ जी Yadav ji, Raman sir method shortcut याद है? पक्का हो जाएगा, वेरी गुड। तो बेसिक से लोगों ये है ना कि कुछ जानने की इच्छा रहती है, न्यूमेरिकल कितना आएगा, बेसिक के अच्छे खासे न्यूमेरिकल आएँगे, मतलब रहेंगे इजी, लेकिन यूपीपीसीएल में न्यूमेरिकल का वेटेज आप ये मानकर चलें कि पहले ही डिसाइड तो करेंगे नहीं कितना आएँगे, लेकिन न्यूमेरिकल बहुत आ सकते हैं। तो जो हमने शुरू से किया है, जैसे रेजोनेंस के छोटे से सवाल हमने किए ऑलरेडी, केसीएल के छोटे से सवाल, थ्योरम के छोटे सवाल, थ्री फेज सिस्टम का छोटा सवाल, मैग्नेटिज्म छोटा सा सवाल देख लो, याद है ना मैग्नेटिज्म। अबे बी बराबर फाइव अपॉन ए पे भी आ सकता है यार, एम एम एफ बराबर एन आई पे भी आ सकता है। तो छोटे छोटे न्यूमेरिकल कर लो, resistance, colour coding, temperature coefficient, मतलब घुमा के नहीं देगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड देगा, लेकिन आपको आना चाहिए करना। और अगर ऐसे आ जाए तो मजा आ जाएगा। तो एक पैरेलल में मैंने जो छः घंटे का आपको बताया था, पैरेलल में तीस चालीस मिनट छोटे छोटे न्यूमेरिकल पे देना शुरू करो। कहाँ से? शुरू से, जीरो से। नहीं तो हम अब देखो तुम्हें क्या लग रहा है कि ट्रांसफार्मर का एक पेज का पूछेगा, दोस्त सिर्फ इतना पूछता है कि आवृत्ति को इतने से इतना करेंगे तो आईडी कितना हो जाएगा, आज कॉपर लॉस फुल लोड पे इतने तो आधे पे बता दो। मतलब छोटे छोटे सवाल टीजी टू के लिए खास है। तो एक पैरेलल में उन छोटे छोटे सवालों को अपनी तैयारी में जरूर रखिए।
यहाँ से सेक्शन से न्यूमेरिकल ना के बराबर टू पोर्ट नेटवर्क से। सिर्फ़ थ्योरी की चीज़ें, वो भी यूनिट्स में ज़्यादातर। किसे क्या कहेंगे, जैसे हाइब्रिड पैरामीटर को एच, इसे हम क्यों लिख रहे हैं कि खुला और लघु दोनों का विशेषताएँ हमें मिल गई। इसे लिखें, देखो V1 बराबर में H one two V two, ये हो गया भाई बच्चों। और दूसरा हमें ये मिला भाई आई टू बराबर में H one two I one plus में एच टू टू और we to. हाँ ये वाला ना, ये भी तो वही आएगा, एच टू वन और I one plus में H two two V two. देखो ओपन और खुला हम कैसे करेंगे बेटा, अगर हम लोग V2 का मान को शून्य लगा दें, कर दे भाई, V2 बराबर जीरो, V2 का मान जीरो लगाओ तो एच वन वन बराबर में we one बटे, तुरंत बोल दो वी बटे आई मतलब शाबाश ओम। ये मानो कि एक तो पेपर में शिकार ये होगा, एच वन वन की इकाई बता दो ओम, कर लोगे यार। अच्छा अब we to का मान यहाँ देखो, एच टू वन बराबर आई टू बटे, कोई यूनिट है ये देख रहा, मतलब करंट अपॉन करंट फिर भी मो नालायक, no unit. H one one क्या है ohm, H two one no unit. फिर ये तो we to बराबर जीरो था, अब करो I one बराबर जीरो। अच्छा जी, H one two V one बटे, क्लियर ये है बच्चों, जब टू वन की यूनिट नहीं है तो वन टू की भी नहीं होगी, ये भी वोल्टेज बटे वोल्टेज है, तो नो यूनिट। ये रहा जी।
ठीक भाई, चलो जी। अब I one का मान यहाँ भी जीरो, तो एच टू टू बराबर में आई टू बटे आई बाई वी, शाबाश, मो या सी में। ठीक है भाई। भाई चारों की इकाई, खासकर H one one H two two, ये इकाई बहुत पूछता है, यूनिट बताइए, और ये सभी के लिए खास है यार। देखो कैसे जोड़ेंगे सीरीज में और पैरेलल में। चलो ये था हमारा एच पैरामीटर। बेटा यूनिट लिख लो कि भाई यूनिट में गलती नहीं करनी, नहीं तो पाप लगेगा। एच वन वन ओम लिख लो, पेपर में आता है। हाइब्रिड पैरामीटर का मतलब है शॉर्ट और ओपन का कॉम्बिनेशन है। किसके होगा? अरे वो तो रिलेशन हम बनाएँगे ना अभी, अभी थोड़ा ना, नहीं नहीं वो भावनात्मक ना हो जाओ, अभी तो आगे अगला पेज भी तो है। आ रखा ना देख, वो भी सवाल किसके बराबर होगा। हाँ टेस्ट में भी आया, तुम बार बार बोल रहे देखो। जो टीजी टू में चयनित विद्यार्थी वो भी अकेडमी में संपर्क करें। छुट्टी मिलती भी कहाँ है नौकरी पे जाने के बाद, और मिलती भी है तो फिर यहाँ हमारे पास आने में क्यों यूटिलाइज करेंगे, हैं? तो हमारे दो चीज़ें हैं उस दिन, फाउंडेशन प्लस इनॉग्रेशन। ठीक है जी। तो भाई राकेश बाबू दो दिन देने हैं तुम्हें, दो दिन, एक दस तारीख और एक ग्यारह तारीख। तो क्या हो गया, तो क्या हो गया, तो क्या हो गया, पूरे साल भर से तुझे पढ़ा ही नहीं रहे हैं भाई।
उसमें हम बात कर लेंगे और बता, तुम्हारा पेपर नहीं होने देंगे हम ग्यारह तारीख को, चाहे कुछ भी हो जाए।
कुछ बच्चे होते हैं कि सेंटर पे एग्ज़ाम देने से पाँच मिनट पहले तक भी पढ़ते हैं किताब वो सब सही है।
हाँ कोई बुराई नहीं है। कम से कम, पता है, एक फ़ायदा है। नहीं नहीं, मैं बताऊँ, बेनिफिट है, श्याम जी, बेनिफिट है, पता है क्या? अगर वो किताब लेके सेंटर पे अकेला बैठ के पढ़ रहा होगा ना तो कम से कम वायरसों से तो दूर है। खतरनाक वो नहीं है पढ़ना, सेंटर पे पढ़ना, मैं कहता हूँ बढ़िया है। अगर अकेले में बैठ के पढ़ रहा है तो बढ़िया, उससे ज़्यादा खतरनाक तुम ग्रुप में खड़े हो। हाँ भाई श्याम क्या पढ़ गया आया? अरे यार पढ़ के तो आया नहीं यार मैं, कहाँ था यार तू कि भाई? मैं तो यार रमन सर क्या गया अरे नहीं यार ना तूने गलती कर दी, तुझे ना पहले वहाँ आना चाहिए था। तो आधे ज़्यादा बेचारा ये वैसे ही टूट गया।
सर एक दिक्कत भी होती है।
हम्म?
जैसे अगर परीक्षा जिस समय परीक्षा देना है उसके अगर तीन चार घंटा उस समय अच्छे से पढ़ लें तो सर भारी हो जाता है। और थोड़ा सा सर जब भारी हो जाएगा तो उतना अच्छा मतलब शार्प माइंड से सर उस समय दिमाग काम
नहीं नहीं, लेकिन सेंटर के बाहर लोगों से इंटरेक्ट करना ज़्यादा डेंजरस है। लोगों से इंटरेक्ट करना बहुत डेंजरस है। अगर किसी को आदत है पढ़ने की तो ठीक है, डेली बारह तेरह घंटे भी तो पढ़ते ही थे।
रिवीजन कर सकते हैं नया नहीं पढ़ सकते।
नहीं नहीं, नया तो जुर्म है, नया तो मैं कह रहा हूँ कि नया तो नहीं करना, नया तो एडमिट कार्ड जिस दिन आया, डेट फिक्स हुई, नए को तो उठा के देखना ही नहीं। तुम्हें तो ऑलरेडी इतना पढ़ा दिया, तुम्हें वही ना सिमटता, नया तो छोड़ दो। मतलब माइंड डाइवर्ट करने के लिए अगर कोई आपके पास फॉर्मूला सीट है तो मैं उसे सजेस्ट करूँगा कि बच्चों इसे देख लेना है किनारे पे बैठ के, लेकिन महान लोगों से दूर रहना। मेरे एक स्टूडेंट है सत्येंद्र पटेल ना, आ, मेरे जेई के बैच का है, पुराना बच्चा है, तैयार है, बिल्कुल बढ़िया है। वो लास्ट टाइम वाले यूपीपीसीएल में गया जेई में, जबकि उसने मैथ पढ़ रखा। हरी सर ने उनको applied math one two three तीनों पढ़ा के भेजे। तो जैसे सेंटर के बाहर आया, इसने अपने दोस्तों का कैसा हुआ कि अरे भाई कुछ मत पढ़ तू टेक्निकल ना, बस गणित पढ़ ले पास हो जाएगा। वो बेचारा ने मतलब पूरा ब्लैंक हो गया, वो इतना घबरा गया, पूरा ब्लैंक। और क्या बस फॉर्मूला ढूंढ रहा है इंटरनेट से फटाफट, मैथ के फॉर्मूला ढूंढ फॉर्मूला, बिल्कुल बेकार पेपर। अब आप उससे बात करके देखना, और इस बार के पेपर में बहुत शानदार करके आएगा, ये मुझे पूरा भरोसा है। क्यों? उसने अपनी कमी पकड़ ली कि सर मैं पिछली बार ही सिलेक्ट होता, मैंने जितनी 95 परसेंट चीज़ें पढ़ रखी थी मैं उनको छोड़ के आ गया। मतलब ऐसी हरकतें करी मैंने कि पेपर में जो मैंने, मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, जो टॉपिक जो मैंने बहुत अच्छे से तैयार किया हुआ था, बेसिक चीज़ें पूछी और मैं उनको भी गलत करके आ गया। क्यों? मैं पूरा ट्रैक से ही हट गया, अपने आप को संभाल ही नहीं पाया। कभी मैथ के फॉर्मूले ढूंढ, कभी मैट्रिक्स की कंडीशन, कभी ये, ऐसी हरकतें तो करनी ही नहीं कभी। कोई सेंटर के बाहर आके बोलता है ना कि ये आया पेपर, ठीक है भाई आ गया तो बढ़िया, हम तो पूरी तरह से जंग के लिए तैयार है दोस्त।
हम तो पूरी तरह तैयार है, क्या प्रॉब्लम है, जाओ। तो इस तरह के लोगों से दूर रहने का तो ये ज़्यादा बढ़िया तरीका है कि माइंड डाइवर्ट कर लो अपना, अपना कोई सीट वीट जो भी है अपना एक तरफ रहो, बाद में खूब बात करो। तो जैसे ही तुम देकर आओ वैसे ही दूसरों को तोड़ दो, पकड़ पकड़ के बताओ इन्हें ये आया, लेकिन खुद नहीं चक्कर में पड़ना। दूसरों पे खुद जो अनाड़ी खिलाड़ी है ना, उन्हें उन्हें रेल बना दो, यही तो है कंपटीशन। उन्हें बताओ, उन्हें समझाओ कि भाई ये कर ले, वो कर ले, ये कर, तू ये छोड़ जो तू पढ़ रखा है, ये नहीं आएगा, इसे हटा, ये पढ़ अब तो। अब ठीक है, सब जायज है, क्या दिक्कत है, लेकिन खुद नहीं इसमें उलझना। इस बार भी कितने सारे बच्चे करके आए ऐसी गड़बड़, पता नहीं क्या हो जाता है, जैसे ही सेंटर के बाहर पहुंचे कौन सी आत्मा पहुंच जाती है तुम्हारे अंदर।
इसमें तो सर चार पाँच दिन पेपर चलेगा लगभग।
हाँ,
तो सर ये पहला पेपर का जो पैटर्न आएगा वो कोई ज़रूरी नहीं है कि मतलब
कोई मतलब है ही नहीं। मैं तो कह रहा ना, मेरे हिसाब से तो एक प्रॉपर रूल होना चाहिए बेटा कि जब तक किसी एग्जाम को कंडक्ट कराया जाता है तो जो उस पेपर का एनालिसिस करवाएं उसके अगेंस्ट कार्रवाई हो, ये बाकायदा रूल होना चाहिए। ये, ये
नहीं सर ये नहीं जैसे मान लीजिए कोई लड़का देखा है अपने बैच का साथ तो उससे हम मतलब ये पूछें कि हाँ ये ये इस टॉपिक से ज़्यादा आ रहा है तो मतलब वो वो लास्ट वाले दिन में वो कोई ज़रूरी नहीं है कुछ टॉपिक नेक्स्ट वाले में मतलब वो मतलब है नहीं।
हाँ, नेक्स्ट वाले में भी ज़रूरी नहीं कि ये आए, कुछ मतलब है ही नहीं, कुछ कुछ है ही नहीं।
पिछली बार पिछली बार तो जो उल्टा हो गया था सर। उन्नीस बीस में तो पूरे गया था उसमें
हाँ, वो वो सही बोल रहा, मतलब किसी में न्यूमेरिकल पूछ लेगा, किसी में कुछ। इसीलिए आपने जो पढ़ा हुआ उसको ये माने कि हम बहुत अच्छे हैं और हमने तैयारी बहुत अच्छी कर रखी है, अपना जो पढ़ रखा है। देखो सबकी किस्मत एक जैसी कैसी हो सकती है? तुम अपना कमाओगे और सबकी नौकरी कैसे मिल सकती है एक एग्जाम में? नहीं ना, तो सीट लिमिटेड है, मिलेगी उसे जो अपने आप को संयमित रखेगा। पढ़ के जाना भी बहुत बड़ी बात नहीं है दोस्त। एग्जाम पास करने में पढ़ के बहुत लोग जाते हैं, प्रॉब्लम आती है कि अपने आप को तीन घंटे आप संभाल के कैसे रखते हैं। अभी बता दूं, देखो अभी जो आप करके आए हो ना पेपर में, अभी खोलो इसे, अपने ऊपर तुम्हें गुस्सा आएगा। अभी खोलो ना, कितने इजी चीजों को तुम गलत टिक करके आए, क्यों? सिर्फ पागलपन में, प्रेशर में, दबाव में। इसलिए कूल रहो, ये महसूस करो कि यार घर पे भी तो देते ही थे पेपर, अकेडमी में भी पेपर देते थे यार, नॉर्मली है हमारे लिए, तो परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। मैंने एक दिन बोला भी था तुम्हें कि जब हम सफलता को अति पाने की कोशिश करेंगे तो मानो सफलता दूर हो गई। बहुत ज़्यादा ट्राई मत करो, बस अब एक स्मूथ वे में रिवीजन लेकर चलो, कुछ ज़बरदस्ती के लोगों से दूर रहो।
कुछ लोगों का जन्म ही इसलिए हुआ है, तो जैसे नहीं होता ये तेवतिया को या जो गाँव गाँव से तो सभी लोग हैं, इन्हें पता होगा, जैसे अब सर्दी का मौसम चल रहा है, चल रहा है ना, तो सुबह शाम गली मोहल्ले के चार पाँच समाज के ठेकेदार जिम्मेदार पूर यानी कि आग जला के अपने बैठ जाते हैं, यानी लकड़ी वकड़ी लगा के अपना चल रहा है, है ना। ये मतलब जिम्मेदार व्यक्ति है। तो कुछ लोगों का जन्म सिर्फ दूसरे को क्रिटिसाइज करने का मतलब एक ठेका दे के भेजा भगवान ने। तो उस चौराहे पे गली नुक्कड़ पे सर्दी हो है तो कोहरा वोहरा आता है ना, तो दस बजे तक तो सुबह का प्रोग्राम है, छह बजे से दस बजे तक का, और शाम को मेरे हिसाब से पाँच छह बजे से शुरू, पाँच एक बजे से और रात के नौ बजे तक बढ़िया प्रोग्राम सेट है, चार घंटे का। किसी की लड़की नहीं ऐसी जिसकी इनकी कुंडली नहीं निकालते हो, फलाने की लड़की ये था वो था, फलाने का लड़का पॉजिटिव एक नहीं बोलेंगे, मतलब जिस दिन कुछ बोल दिया तो उस दिन बारिश हो जाएगी, सिर्फ वहाँ पे बैठ के कुंडली खंगाली जाएगी, इसने ये किया उसने ये किया, अपने आप क्या किया कुछ नहीं किया, अपने आप कोई अचीवमेंट नहीं है। तो कुछ लोगों का रियली मैं बताऊँ, ये प्रैक्टिकल चीज है दोस्त, कि कुछ लोगों का जन्म इस दुनिया में सिर्फ सलाह देने के लिए हुआ है, अपने आप अपनी अचीवमेंट जीरो जी। मतलब हम आके झंडा उठा के बोल दे कि भाई यादव जी कुछ भी हो एग्जाम को फोड़ दो, हम तुम्हें एग्जाम में टॉपर बना देंगे। फिर बात यह है कि गुरुजी तुमने कौन सा एग्जाम पास कर लिया, पता चला गुरुजी जो पढ़ा रहे वही बराबर में, मोहन भैया ही बराबर में टोपी पहन के तो पेपर भी दे रहे तुम्हारे बराबर में। देंगे तो डिमोटिवेट नहीं होना, यू आर ए सुपर, तुम वो नहीं हो, तुम यूनिक हो, तुम अलग हो। उनकी तरह सोचो मत, उनसे थोड़ा अलग सोचो, जो तुम्हें फालतू जबरदस्ती के ऐसे नहीं है। जैसे ये बढ़िया पढ़ रहा, इसे फोन करके अबे जयप्रकाश तू ये इतने दिन हो गए तैयारी कर रहा है यार, इसे भगवान देने के लिए हाथ उठा लिया, भाई अब इसकी झोली में कुछ देना है, बहुत प्रयास कर रहा बच्चा। मूर्ख आदमी ने इसे फोन कर दिया, जैसे कि इसका रिश्तेदार कर देता है कभी कभी, मैं तभी तो बोलता हूँ दूर रह इससे, कर दिया जी इसे, अबे जयप्रकाश यार इतने दिन तैयारी कर रहा है, एक काम कर ले, चलो कोई बिजनेस करते हैं। इसके भी दिमाग में आ गई, भगवान ये डाल रहा था और ये झोली लपेट के भाग लिया। जीवन में इस मैदान में जो पेशेंस रख के टिकता है ना भाई, हमारा अनुभव ये कहता है वो खाली नहीं रहता। नौकरी की तैयारी इंसान को इतनी चीजें सिखा देती है कि तुम इतना सुपर कुछ कर सकते हो।
कि शायद बाकी लोग सोच भी नहीं सकते। और तभी बोलते हैं ना, फेलियर, असफलताएँ, असफलताएँ से अगर सीख ले तो कई बार इतिहास रचने के लिए असफलताएँ मिलती है, बस उन्हें बस समझने की आवश्यकता है। इनको देख के डर के थोड़ा ना भागना है। ठीक है भैया, इस बार नहीं हुआ, अगली बार होगा यार। कुछ बच्चों से मुझे नालायकों से बड़ी नफरत है। चार एग्जाम में फेल हो गए कि हम निराश हो गए, हम डिमोटिवेट हो गए, हमारे जीने का क्या अधिकार, हमारा जीवन नहीं व्यर्थ हो गया। अरे यार, मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही, जीवन अनमोल था, इसकी कोई कीमत नहीं है यार। अबे नौकरी थोड़ा ना जीवन है। उन्हें मतलब अपनी कंपैरिजन अपने जीवन की किससे कर रहे हैं, नौकरी से। जैसे मैंने इसे कहा एक दिन, क्या राम सागर को, मैं तेरे जीवन में कोई गर्लफ्रेंड आ गई क्या? तो ये बोला सर नौकरी तो है नहीं। मैं पगले, हर चीज नौकरी नहीं है, हर चीज नहीं है। सफलता मिलना नहीं मिलना वो नौकरी तय नहीं करती, आप मानो ना मानो, ये बात आपको दो चार साल बाद खुद पता चलेगी। तुम लोग इतना ज़्यादा दबाव में हो ना कि आपका जो रियल टैलेंट है ना वो बाहर ही नहीं आ रहा, इतना प्रेशर में हो तुम। इससे बाहर आओ, जिंदगी बहुत अच्छे से जीने की कोशिश करो और सीखने का प्रयास रखो। और कभी ऐसे निगेटिविटी अपने दिमाग में लानी ही मत कि जीवन तो बिना नौकरी के कुछ है नहीं, गलत फहमी में हो। अगर तुमने तैयारी में मेहनत की है, नौकरी मिलना एक अलग चीज़ है, लेकिन लाइफ में बहुत अच्छा कुछ करोगे, बहुत अच्छा कुछ कर सकते हो। क्यों? तुमने विफलताओं को देखा है और विफलताओं को मैनेज करने की तुमने सीख लिया, ये कलाकारी तुम्हें आ गई। जब कोई तैर रहा होता है ना, खुद सोचने की आवश्यकता है तुम्हें। जब कोई तैराकी सीखता है, मेरा सवाल आपसे ये है, थोड़ा गहराई से सोचिएगा, जब कोई तैराकी सीखने जाता है तो दोस्त उसे बचना बाद में सिखाया जाता है, उसको तैरना पहले सिखाया जाता है। अब तुम सोच रहे होंगे सर ना, पहले बचना सीखना चाहिए, गलत है। जब तक समुद्र में उतरेगा नहीं, पानी में उतरेगा नहीं, जब तक तैराकी नहीं सीखेगा तो डूबते हुए बचना कैसे सीखेगा? कैसे सिखाओगे हवा में? तो दोस्त इसीलिए विफलताओं को मैनेज करने के लिए विफलताएँ देखनी बहुत जरूरी होती है जीवन में।
अब अगर हमें तैराक बढ़िया बनना था तो पहले इसके लिए माइंडसेट ये है कि हम बचे बचे बचे। तो डूबते हुए बचना कैसे है? ये कलाकारी हवा में सीखोगे? कहाँ सीखोगे? पानी में सीखोगे। तो इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है जीवन में कि अगर कुछ बड़ा करना है और सॉलिड करना और तगड़ा करना है ना तो भैया इस कंपटीशन रूपी पानी में कूदना पड़ता है। पहले जब तैरने की कोशिश करोगे, पानी में उतरोगे, फिर तुम डूबने लगो तो तभी तो कोई गुरु आपका सिखाएगा कि बेटा एक काम कर, तू पैर गलत मार रहा है, इस पैर को इस एंगल से ऊपर उठा, तब जाके तू तैर के ऊपर आएगा। तो तब जाके ज़रूरी है ना। अब तुम्हें पहले ना बचना कैसे है, ये सिखा दो। कहा कैसे सिखाऊं? अब यही पेपर था, अब निगेटिव करके आए हो, अपनी कमी पे काम करोगे, कब पता चला? पेपर देने से पहले। ये पेपर देना यूपी आरवीएनएल लाइक ए समुद्र दोस्त, उतरे, पता चल गया ना कि कमी क्या क्या है। तो इसलिए बहुत सारी चीजों को सिर्फ सोच मात्र से हम प्राप्त नहीं कर सकते, प्रैक्टिकली वो चीजें हमें देखनी होती है, धरातल पे उतारना होता है। आजकल के बच्चों में थोड़ा पेशेंस कम है कि पता नहीं क्या हो जाएगा यार, कि मुझे एक साल हो गए, मैं छः महीने हो गए, और मैं बार बार बोलता हूँ भाई तुम दो तीन दो महीने में इतना कमा लोगे जितना तुम इधर उधर प्राइवेट में दो साल में कमाते हैं। और बेस्ट मोटिवेशन के तुम्हारे लिए बात करूं तो मैंने तुम्हें एक दिन एक गणित बताया था, शुरुआत कितने लोग करते हैं? सौ लोगों ने, लास्ट तक बने पता है कितने रहते हैं? दस लोग। उदाहरण ये ऑनलाइन में भी देखो, अपने में भी देखो। हमने विक्रांत को शुरू किस लिए किया था? यूपीपीसीएल या यूपी आरवीएनएल? यूपीपीसीएल। तो आधे जो बोलते हैं ना कि जो खिलाड़ी थे वो तो यूपी आरवीएनएल से मैदान छोड़ गए और बाकी डीआरडीओ में छोड़ गए। तो यूपीपीसीएल तक एंड तक जाएगा कौन? दस प्रतिशत क्राउड। आप उन्हें थोड़ा ना गिन रहे, एडमिट कार्ड आने पे सारे ऑब्जेक्टिव सेशन देखते हैं। मैं बता दूंगा जिस दिन एडमिट कार्ड आएगा मैं ऑब्जेक्टिव सेशन लगाऊंगा, मैं दिखा दूंगा आपको पंद्रह सौ लोग लाइव। भाई ये कंपटीशन नहीं है, वो खोखले हैं। मैदान में कौन है? जो अभी भी डटे हुए हैं। ये है खतरनाक खिलाड़ी जिनके बीच कंपटीशन है। इसलिए अपने टारगेट से पहले जो लोग हार मान लें और रास्ता बदल दें, उन्हें जीतने का अधिकार है ही नहीं। वो विनर क्वालिटी नहीं है। विनर क्वालिटी है लाइफ में अप एंड डाउन आता है, विनर क्वालिटी है जो ऊपर ऊपर उड़ता है ना, जो ये ऊपर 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 उड़ता है, बेकार, कुछ नहीं, कभी भी नीचे। लेकिन लाइफ में ऐसे चलता है ये ये ग्राफ, और ये लाइफ का है, up and down, up and down. दोस्त, हाँ डेफिनेटली दोस्त, यहाँ जब हम नीचे जाते हैं ना, हमें डिमोटिवेट की जरूरत नहीं होती, संयम की जरूरत होती है, संयम की। नथिंग is permanent, इस ब्रह्मांड में कुछ भी स्थिर नहीं है, कुछ भी परमानेंट नहीं है। मौसम परमानेंट नहीं है, हवाएँ परमानेंट नहीं है, ऑक्सीजन लेवल परमानेंट नहीं है, हो तो बताओ कार्बन लेवल परमानेंट नहीं है, बताओ क्या स्थिर है। तो इस लाइफ में सफलताएँ विफलताएँ ये भी परमानेंट नहीं है। समय के साथ साथ, समय के साथ साथ आज जो बहुत अच्छा, अभी तो सचिन तेंदुलकर जी थे, समय निकला, निकल गए। तो लाइफ में अप एंड डाउन सबने देखे हैं, बेकार फॉर्म देखिए ना भाई। इस अभी 10-15 मैच से पहले विराट कोहली की हालत ये थी, तो डियर किस चीज़ की आवश्यकता थी? आज तुम देख रहे विराट कोहली धनाधन सेंचुरी, किस चीज़ को रखा? संयम। अगर वो थोड़ा विफलता से अरे छोड़ो बैट वुड में आग लगा दो यार, मुझे नहीं करना बैटिंग वुटिंग यार, संन्यास ले लूंगा। तो दोस्त, मुझे एक मोटिवेशनल स्पीकर है, मुझे उनकी एक चीज़ बड़ी प्यारी लगती है, जो आप ये देखते हो ना <clears throat> tiger, और टाइगर की तरह का ही एक और जानवर, तो वो जब बुढ़े होने लग जाते हैं ना, उनको मतलब ऐसा लगता है कि भाई अब चलना मुश्किल हो जाएगा, कुछ दिन के लिए बिल्कुल आराम से थोड़ा वेट करते हैं, अपने पुराने नाखून पंजे इन सबको निकालते हैं, नए आने का वेट करते हैं। इसको बोलते हैं रोल नॉलेज रिफिलिंग। और उसके बाद में ये तरोताजा होके फिर से मैदान में कूदता है और फिर से 40 साल तक जिंदा रहता है और फिर से जंगल पे राज करता है। तो लाइफ में फेलियर्स आने हैं, नीचे ग्राफ जाना नेचुरल प्राकृतिक चीजें हैं। बस हमें किस चीज की जरूरत है? संयम की जरूरत है। तो इसलिए लाइफ में इतने इतने ज्यादा आशावादी तरीके से मत जीने की कोशिश करो लाइफ को। यार हम लोग भी तो देखते हैं अप एंड डाउन्स, हम लोग की लाइफ में भी कौन सा स्मूथ चलता है सब चीजें। क्लासेज लेना is different thing. कई बार ऐसी सिचुएशन आती है जब फाइनेंशियली तौर पे हम लोग थोड़ा सा परेशान होते हैं, थोड़ा वीक पड़ते हैं। कई बार ऐसी चीज़ें होती है, अकेडमिक हम ग्राफ को ये ले जाने के प्रयास कर रहे होते हैं और कई बार ऐसा लगता है कि नहीं यार ये तो इस बार नीचे चला गया, चाहे हम फाइनेंशियली देखें, चाहे हम ग्रोथ की बात कर रहे हों, जो अपने टारगेट्स हम लोगों ने सेट किए हैं उनकी हम बात करते हों। लेकिन अगर हम ये ना ना भाई आज तो ये लाइफ भी कमाए थे यार, हमें पता है नेचुरल व्यवस्थाएँ हैं, ऊपर जाना नीचे जाना ये नेचुरल व्यवस्थाएँ हैं, सिर्फ संयम बना के रखना है। कुछ समय के बाद में ये ग्राफ फिर ऐसे होने लग जाता है धीरे धीरे, जितना आपके अंदर संयम होगा ना ये धीरे धीरे ऊपर रहेगा। तो आपको ये ऊपर जाता नहीं है, हमें महसूस होता है। कैसे? जब आप अपने आप को ग्रो करने लग जाओगे और जब अच्छी पोजीशन पे पहुँच जाओगे तो आपको बड़ी मुश्किलें भी छोटी लगने लग जाती है। आपको जो बड़ी मुश्किल है तो फिर आपको ये जो ग्राफ बहुत गहराई में जाता हुआ नहीं दिखता, होता तो उतना ही है, लेकिन आपको ये ऐसे लगता है कि स्मूथ ही चल रहा है। तो सक्सेसफुल बनने के लिए इंपॉर्टेंट है बेटा कि संयम को बनाए रखें और अपनी जो भी टारगेट सेट है उनको लेकर जबरदस्ती का प्रेशर क्रिएट मत करो कि दबाव में हूं मैं, ये हो गया वो हो गया, इस तरह का मत रखो। अपनी लाइफ से, अपने से प्यार कीजिए, अपनी लाइफ से प्यार कीजिए। आप खुद के लिए अपने आप में यूनिक हो, जो आपके अंदर है वो किसी के अंदर नहीं है। अपने आप से प्यार कीजिए और अपने लक्ष्य और टारगेट का इतना जबरदस्ती का दबाव मत बनाओ कि आपको अपने ऊपर ही डाउट, अरे ठीक है यार नहीं हो रहा है दोबारा करूंगा ना, ट्राई करूंगा यार, मेहनत करने का काम है मेरा, वो कर रहा हूं, बाकी भगवान ने बढ़िया कुछ प्लान लिखा हुआ है मेरे लिए भी, ऐसा कुछ सेट है मामला, तो जब मैं मेहनत करूंगा तो मिलेगा और डेफिनेटली कुछ ना कुछ अच्छा करोगे। चलो जी, हाइब्रिड पैरामीटर है। अब देखो इसी की तर्ज पर एक और पैरामीटर होता है जिसे हम लोग जनरली इनवर्स हाइब्रिड पैरामीटर के नाम से भी जानते हैं। हाइब्रिड पैरामीटर को बेटा एच से लिखा करते हैं और इनवर्स हाइब्रिड को, इनवर्स हाइब्रिड पैरामीटर को हम लोग जी से लिखा करते हैं। है ये भी हाइब्रिड यार, लेकिन हमें करना क्या है, देखो बेटा इसमें हमने इस साइड को शॉर्ट किया है, इसको ओपन किया है, उसमें उल्टा करना है, शॉर्ट ओपन, तो ये इनवर्स हो जाएगा। तो देखो जी, जैसे हमने इनवर्स ये नॉर्मल हाइब्रिड पैरामीटर रखा है, इसी तरह से चलो यहाँ लिख लेते हैं I one we to, ठीक है जी, G one one, G one two, G two one और प्यारे बच्चों यहाँ जी टू टू, यहाँ है we one और आई टू, ये रखेंगे हम लोग। तो नॉर्मली आपसे पूछ लिया कि भाई इनवर्स हाइब्रिड पैरामीटर को किससे हम डिनोट करते हैं, I one, G one one, V one, G one two और बेटा आई टू, we to बराबर में टू वन, ठीक है। अब इसमें यूनिट बस इंपॉर्टेंट है, यूनिट जरूर लिखेंगे। एच वन वन की यूनिट क्या थी रे, एच टू टू की one two to one unitless. इसी प्रकार से यहां पर है, हमने किया जी V one is equal to zero. देखो जी G one two I one बटे आई टू, कुछ आया क्या, यूनिटलेस। जी टू टू बराबर में we to by unit, अरे बोलो ना एच टू टू का उल्टा, और तो कुछ नहीं ना, तभी तो हमने इनवर्स लिखा यार। जी वन टू और ये बेटा जी टू टू हमें ये मिल गया। I two is equal to zero, I two का मान जो जीरो है बेटा ये लगाओ, हम्म, जी वन वन बराबर में I one बटे we one, बेटा क्या आएगा, शाबाश। आई टू का मान जीरो लगाइए तो जी टू वन बराबर we to बटे we one, तो बेटा यूनिटलेस। हम्म, ये होता है भैया इनवर्स हाइब्रिड पैरामीटर। ऑब्जेक्टिव मिल गया। एच वन वन की यूनिट क्या थी, इसमें जी वन वन की क्या है, इनवर्स यानी कि उल्टा। चलो भाई बच्चों नेक्स्ट चलेंगे, जिसे आप लिखते हैं टी पैरामीटर। फुल फॉर्म की बात करें तो ट्रांसमिशन पैरामीटर, जिसे हम लिखते हैं टी पैरामीटर। बेटा टी पैरामीटर इसलिए प्यारे बच्चों क्योंकि ये ट्रांसमिशन लाइन में इस्तेमाल होते हैं। ये हो गया नेटवर्क। अब इसमें रिलेशन बताऊँगा आपको, पहले इसको खत्म कर लूँ। बस ये याद रखिए इसमें आई टू को जब अंदर की तरफ लेंगे क्या मार्क करेंगे, नेगेटिव लेंगे, ठीक है जी। क्योंकि देखो ट्रांसमिशन लाइन में बेटा इस तरफ से करंट आता है और यहाँ से बाहर भाग जाता है, तो अगर मैं अंदर की तरफ करंट लिखूँगा ट्रांसमिशन लाइन में तो क्या लिखना पड़ेगा मुझे, माइनस लिखना पड़ेगा। अब ये टी पैरामीटर हमारे होते हैं बेटा ए बी सी डी। हमने ये आपके एक बार बहुत पहले पावर सिस्टम का पेपर भी करवाया था, ढाई सौ सवाल वाला करवाया था, जिसमें हमने ए बी सी डी पूछा था, ठीक है। तो ये पैरामीटर है दोस्त, टी पैरामीटर हमारे A B C D parameter ये है। तो वी वन I one बराबर में ए बी सी और डी, we to और माइनस के आई टू लिख सकते हो। अब इसमें तुम्हें बाकी चीज लिखने की जरूरत नहीं है, जो चीज इसमें बता रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा बेटा। इसमें ए और डी कोई इकाई नहीं होती, कोई इकाई नहीं होती है, कोई इकाई नहीं है। वहीं बी की जो इकाई है शाबाश ओम, वह सी की जो यूनिट है वो मोह या साइमन, ठीक है भाई। एक चीज और याद रखना, इसमें बेटा जो सिमेट्रिकल के लिए लिखते हैं, शाबाश, सिमेट्रिकल के लिए शर्त है, डायरेक्ट आ जाती है पेपर में, कुछ नहीं करना तुम्हें, ए बराबर डी, ए बराबर में डी, यह है सिमेट्रिकल के लिए शर्त। और प्यारे बच्चों एक होती है रेसिप्रोकल के लिए ये लिखोगे ए डी बी सी बराबर वन। बेटा गलती मत करना, जैसे एग्जामिनर आपको मूर्ख बनाए, आपको लिखे भाई minus A D plus B C बराबर माइनस के वन, बेटा ये एक ही होगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन को पढ़ते समय एक्यूरेसी अपनानी है, समझे। चलो देखो अब इसमें और चीजें हैं उनको करते हैं। कल हमारा एक और चैप्टर निमट जाएगा, A C to D C converter, ठीक है। A C to D C converter होते हैं ना, कल उसको ख़त्म करेंगे। और एक आपको मुझे टाइप्स ऑफ रजिस्टर लिखाने हैं, हम्म, ठीक है, वो भी करवाते हैं आपको। हम्म, हाँ, लेकिन अभी भी बता देंगे ना एक बार फिर से। कितनी होगी इसमें हमारी क्लास? डेढ़ सौ होगी, एक सौ इक्यावन भी होगी। लेकिन इनको P L C V L C इन चीज़ों को एक्स्ट्रा को करके जाना तुम, थोड़ा सा तो है ही डाटा। चलो देखो एक चीज़ को और याद रखो, देखो यार जेड पैरामीटर है बेटा और एक चलिए एच पैरामीटर है। हम्म, क्या हो गया रे, क्या याद आ गया तुम लोगों को आज? अच्छा अभी आए, क्या कर रहे थे अब तक? अच्छा देखो जेड पैरामीटर देख रहे थे, मुझे ये बताओ जेड वन वन बराबर आपने क्या लिखा था, वी वन बटे I one. Z one two बराबर वी वन बटे, बोलते रहना, जेड टू वन बराबर V one sorry V two by I one, Z two two बराबर we two by, कर रहे थे यार, ये हमारा जेड पैरामीटर था। एच पैरामीटर है, एच वन वन बराबर में V one by I one, पक्का भाई यही तो है। हम्म भाई ये तुम देख लेना, नहीं तो मैं चेक करूँ। अब मेरे हिसाब से तो यही था। देखो एच वन टू कुछ था unitless, V one by V two unitless था, एच टू वन भी यूनिटलेस था, I two by I one, H two two I two by good I two by V two. बेटा मोह है, ठीक है जी। मुझे आप एक बात बताइए कि यदि हम एक कंपैरिजन करके देखें, एच वन वन बराबर में वी वन बटा I one है दोस्त, क्या लिखे, जेड वन वन, कोई दिक्कत? अब पेपर में बताता हूं, देखो क्या आया है। अरे इंपॉर्टेंट हो गया यार। एच टू टू बराबर में one upon V two by I two, लिख नहीं सकते इसे तुम, we to के अपॉन में आई टू लिख लिया। तो V two by I two क्या है, ए जेड टू टू, तो one upon Z two two. ये डायरेक्ट रिलेशन था जो पेपर में पूछा था। मुश्किल बता दिया क्या कुछ? अच्छा, और नहीं है मुश्किल तो फिर देखो, सोल्डरिंग के लिए भी कह रहे थे हम, सोल्डरिंग कब मना करी हमने? हमने कब मना करी सोल्डरिंग के लिए भी? असल में आजकल थोड़ा सा हम व्यस्त ज़्यादा है तो हम नया कुछ ढूंढ नहीं पा रहे थे। हम सोचा तब तक ये चुटर पुटर की चीज़ें करवाएँ तुम्हें, ज़्यादा नहीं, लेकिन मैंने विक्रांत बैच में कम से कम हज़ार पेज पढ़ा दिया थ्योरी के, हज़ार से ज़्यादा ही। कर लोगे जी? हम्म। अगर जी पैरामीटर लिखोगे तो जी पैरामीटर में बोलना जी वन वन क्या क्या है तुम्हारा? I one by V one था, देख लो यार। और जी टू टू आपका था जी,
तो भाई आप
यही था भाई, ये मोहो और ये ओम। अब मान लीजिए जेड से ही रिलेट कर रहा है, ये जेड से ही रिलेट कर रहा है यहाँ भी, अभी वाई पर भी आएँगे, पहले इनको देखो। क्या मैं ये लिख सकता हूँ जी वन वन बराबर one upon Z one one? क्या दिक्कत है? We one बटा ये उल्टा ही तो है। क्या जी टू टू बराबर में जेड टू टू लिख सकते हैं? ए भाई V two by I two देख लो ना, कंपेयर कर लो। तो ये हो गया भाई हमारा जेड और जी में रिलेशन। अब देखो वाई लिखते हैं, वाई वन वन बराबर बोलो रे I one by V one. अबे ये नहीं था क्या? मुझे याद है यार, ये वन टू है I one by V two, two one I two by Y two two, I two by V two. अब देखो इन्हें रिलेट करते हैं, देखना भाई एच वन वन बराबर में मैं जो लिख रहा हूँ one upon Y one one, अरे ये I one B one है, ये वी वन बटा I one है, तो उल्टा ही तो है। तो ये मिल गया जी हमें फिर दूसरा देखना है, एच टू टू चलते हैं, I two by V two, H two two किसके बराबर है, वाई टू टू के। ये रहा रिलेशन, इतना कर लो, कुछ बाहर से नहीं है। अरे यार देखते ही पता चल रहा है तो ये रिलेशन आ चुका है पेपर में, ये वाला कि एस टू टू बराबर क्या होता है, तो one upon Z two two, जिसकी यूनिट ओम है ना वो ओम के बराबर है, लेकिन जिसकी एक तरफ ओम से रिलेट कर रहे हैं दूसरे की मोह है तो उल्टा ही है, और कुछ नहीं, देख लो। ये आपके टू पोर्ट नेटवर्क की इंपॉर्टेंट चीजें।
यूनिट नहीं लिखेगा एच टू टू जो है यूनिट नहीं लिखेगा ना।
हम्म, एच टू टू,
नीचे जो एच टू टू बराबर one by Z two two, तो इसमें यूनिट भी लिखा जाएगा कि
हाँ तो एच टू टू तो मोह है ना, तो वन अपॉन ओम कर दोगे तो मोह ही नहीं आता। देख लो वन अपॉन जेड है तो मतलब मोह ही तो हुआ, हो गया। चलो तो ये हो गया हमारा जी टू पोर्ट नेटवर्क भी समाप्त। संतोष पाल जी जिसने किताबें ऑर्डर की थी, यहाँ से सब किताबें निकल गई है भाई, एक दो दिन में मिल जाएंगी। वैसे भी बुकिंग बंद है, इतनी बुकिंग थी, ओवर बुकिंग थी, हमने बंद करवा दी अभी। पहले पुरानी जाएंगी उसके बाद नहीं है। हम्म, क्या? हाँ उनतालीस लोगों को ज्वाइनिंग मिल गई ना।
तो सर दो हज़ार पंद्रह का अभी तक परीक्षा हुआ था।
हाँ तो ये लोग भी तो इसी का शिकार हैं।
सोलह वाली सर थी वैकेंसी सोलह वाली थी।
हम्म, जिसमें नाइन्टी सेवन लोग बाहर गए थे।
नाइन्टी सेवन बार कोर्ट में बने हुए थे उन लोग तो उनचास लोगों को ज्वाइन करा।
नहीं, कोर्ट में तो एक दो की अभी आपके भी पेंडिंग है सुनवाई
हमारा भी सर इसमें हो सकता है केस को डेट आने वाला है।
उन्नीस सात तो रखी है।
हम लोग को वकील बेस में बोला गया है कि जैसे जो ट्रिपल सी जो ज्वाइनिंग के समय जो लगाए हैं उसके बेस करके वो अंदर वो आने के लिए।
चलिए जी, धन्यवाद।